हेलो एब्रीवन देखें कोश्चन सेकिंड है हमारा 6.1 का क्या कहा रहा है यह इन फिगर 6.14 लाइस एक्स वाई एंड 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 इंटरसेक्ट कर रहे हैं कौन सी लाइस एक्स वाई और एंड इफ एंगल पी ओवाई इस 90 डिगरी पी ओवाई देखो अब तो आपको समझ म फाइंड एंगल C तो मतलब यह दखो यह A और B की हमें रेशो दे रहा है इन एंगल की 2 रेशो 3 और यह कितना दे रहा है C, C को हमें find out करना है तो चलो देखते हैं पहले solution में पर तो given लिख लेते हैं क्या-क्या है हमारे पास angle P, O, Y कितना दे रहा है इसने 90 डिगरी 90 डिग प्रिटमेंट वाले question में भी आता था हमारे पास तो उसको क्या लेते हैं हम एक्स के साथ लेते थे क्यों कि रेशो है ratio में कुछ भी हो सकता था इसके साथ वारिबर तो हम A को क्या लिए लेते हैं यहां पर So A equal to 2x लिख देता हूं मैं और B को लिख देता हूं 3x Clear इतनी बाद अब तो कुछ भी नहीं रहा question में देखो जरा अब xy पे linear pair बना दो इस पे xy पे linear pair कैसे बनेगा इस line पे यह देखो यह वाल एंगल b plus angle a plus यह 90 degree or equal to 180 degree यह linear pair बनेगा तो कैसे करेंगे अब हम इसको लिखके बताना जरा कैसे करेंगे बी को मैं कैसे लिख सकता हूं ऐसे लिख सकता हूं बी को x o m और a को m o p और p o y तो ही है कुछ गादो मैं इसमें simple त्रीके सी कर देता हूं आप directly क्या करो देखो इसको angle b plus angle a plus angle p o y is equal to 180 degree यह क्या है linear pair ठीक है तो बी की value रख दो कितनी है b की value है 3x कितनी है 3x plus a की value है 2x और p o y कितना angle है हमारे पास 90 degree equal to हो गया यह 180 degree तो देखो 3 plus 2 5x plus 90 is equal to 180 degree तो 5x is equal to क्या जाएगा 180 minus 90 कितना होता है 90 यह रहा 5x और x की value कितनी आ जाएगा यहां से 90 upon में 5 तो इसको कट कर लो division में कितना आएगा यह देखो देखो 5 1s और 5 5 8s और 40 तो यह 18 degree आ यहां पर x की value कितनी आएगा यह 18 only 18 मानलो degree तो नहीं कह सकता मैं इसको अभी तीक है कितना है यह 18 तो अब देखो जरा a की value मैं निकाल सकता हूं क्या a की angle a की value 2 x x था उपर तो 2 x में क्या जाएगा 18 कितना आ गया यह अब लिख सकता हूं 36 degree तो यह देखो a कितना आ गया मेरे पास 36 degree और यह आ गया b मेरे पास 54 degree और हमें तो क्या find out करना है angle c find out करना है find c कहा हूँ है तो देखो कैसे निकाल सकते हैं सोच सकते हो आप कुछ से देख लो यह c है यह b है यह कौन सी लाइन है mn अगर mn लाइन पर आप इधर linear repair लगाओ तो देखो angle b plus angle c कितना होना चाहिए 180 degree होना चाहिए ना angle b plus angle c 180 degree होना चाहिए तो बस हो गया यह question यही पर ही कैसे करेंगे देखो फिर आप इसको लिख सकते हो angle b plus angle c is equal to 180 degree linear repair कौन सी लाइन थी हो रही है mn-line थी तो बस b की value आपको बता है 54 है plus c is equal to 180 तो c की value कितना होना चाहिए 180 minus 54 ठीक है कितना आएगा यह देख लिखते हैं यहां करके 180 minus 54 10 में से 4 गए 6 7 में से 5 गए 2 1 कितना आगया यह 126 degree तो आपको बहुत चल गया c निकालना था हमें हमने c निकाल दिया यह बल angle यह बल angle कितना आया ऐसी 120 6 degree ठीक है कर लोगे अब यह questions अच्छे से सिंपल ही था ओ थैंक यू